नमस्कार, आदाब, NewsClick में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे 2जी केस के बारे में, इस पूरे वर्डिक्ट के बारे में, और ये सारी बातें हमारे साथ करने के लिए मौजूद है हमारे editor in chief Prabir Purkayastha. तो प्रबीर, सबसे पहले तो सब स्पेक्ट्रम की बात कर रहे हैं, दरअसल ये स्पेक्ट्रम है किस चिड़िया का नाम?
स्पेक्ट्रम को जो 2जी को स्पेक्ट्रम घोटाला भी कहा जाता है, स्पेक्ट्रम चाहिए इसलिए कि हमारे आपस में जो बातचीत होती है मोबाइल के ज़रिए, वो एक्चुअली वायरलेस के ज़रिए होती है। वो हमारे तो तार है नहीं हमारे बीच में, जो बेतार कहते थे, तो बेतार के लिए हमें स्पेक्ट्रम चाहिए जिसको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम कहते हैं, ठीक है। तो हमारी जो भी बातचीत होती है, हमारा मोबाइल एक ट्रांसमीटर का तरह है जो कि वो ट्रांसमिट करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के ज़रिए, और वो जाती है जहाँ पर इनकी डिशेस है। आप देखे होंगे कि डिश होती है जगह जगह पर, वो सेल्स होते हैं, सेल उसको पकड़ता है और उस चीज़ को वो फर्दर अपने आप ट्रांसमिट करता है इनकी जो नोडल सेंटर्स होते हैं उसमें। और दूसरी तरह जो सुनने के लिए आपकी बात सुनेंगे उनके पास वो पहुंचती है बिल्कुल उसी तरह। तो हमारा मोबाइल जो हो रेडियो ट्रांसमीटर भी है, रेडियो रिसीवर भी है, और दोनों जो प्रक्रिया है बात करने की और सुनने की, उसके लिए हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम चाहिए। तो बिना स्पेक्ट्रम आपका कोई भी मोबाइल कम्युनिकेशन हो नहीं सकती। तो इसीलिए इसके ऊपर घोटाला के बाद इसका मतलब है कैसे इसको बेचा गया, कैसे इसको खरीदा गया। और बेचने का काम सरकार इसलिए करती है कि पूरी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जो है ये हमारी देश की विरासत है, तो देश की जनता की विरासत है। तो वो सरकार इसीलिए उसको मोनोपोली के तौर पे ट्रीट करती है कि सरकार की मोनोपोली है, इसका मतलब देश की जनता की मोनोपोली है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम कैसे इस्तेमाल की जाएगी।
तो अगर इस तरीके इस इस रिसोर्स के बांटने में किसी तरीके का घोटाला होता है तो वो किस तरीके से सीधे तौर पे जनता को इफेक्ट करता है?
सवाल ये है कि ये अगर हमारी रिसोर्स है, साझी विरासत है हमारी, तो इसको अगर सस्ते दाम पे किसी को दिया जाता, वो उससे मुनाफा करता है इस तरह से कि दाम ज़्यादा होता है, वो खुद और किसी को बेच देता है उसके तिगुने दाम पे। तो इसका मतलब हमारे पास जो पहुंच सकती थी चीज़ें और जिसका एक रेवेन्यू देश को मिल सकता था, जिस रेवेन्यू को बदौलत हम स्कूल्स बना सकते हैं, हम हॉस्पिटल अस्पताल बना सकते हैं, उसके जगह पर किसी ने इसका मुनाफा, उस पर मुनाफा किया और कुछ लोगों ने तो पैसा कमाया, पर उसके जनता को सस्ते, ना कि सस्ते दाम पे सर्विस मिली, ना कि उसकी रेवेन्यू से वो जो और चीज़ें हो सकती है वो हो पाई। तो 2जी स्पेक्ट्रम घोटाला का मूल बात यही है, जो स्पेक्ट्रम राजा ने दिया था, बांटा था, इस तरह से बांटा था, कुछ कंपनियाँ जिसके साथ उनकी सांठगांठ थी उनको सस्ते दाम पे स्पेक्ट्रम मिला था। उसका हमें फ़ायदा इसीलिए नहीं हुआ कि वो रेवेन्यू तो नहीं हुआ जितना हो सकता था, उसको अगर ऑक्शन करते तो ज़्यादा रेवेन्यू हो सकता, पर सस्ते सर्विस भी नहीं हुआ क्योंकि वो उन्होंने अपने कंपनी की शेयर ऊंचे दाम पे बेचा। तो एक हिसाब से वो भी कैपिटल इन्वेस्टमेंट जिसने खरीदा उन शेयर्स को उन्होंने किया। तो ये एक पब्लिक ऑक्शन के जगह पे एक प्राइवेट ऑक्शन हो गया। तो जिसको कहते हैं कि अगर साझी विरासत हमारी नेचुरल रिसोर्स है, उसको एक स्केर्सिटी है, जितना चाहे उतना तो हो नहीं सकता, स्पेक्ट्रम एक लिमिटेड रिसोर्स है, तो उसको कैसे हम इस्तेमाल करें, पैसे बटोरने के लिए करें, ये तो हम पब्लिक गुड के लिए करें, सस्ता सर्विस देने के लिए करें, दोनों ना होकर एक प्राइवेट ऑक्शन के ज़रिए कुछ कंपनियों का फ़ायदा हुआ। और यही चार्ज राजा पे है, उस UPA सरकार के ऊपर यही चार्ज था कि आपने ना तो रेवेन्यू बढ़ाया ऑक्शन के ज़रिए जो आप कर सकते थे, ना कि आपने सर्विस को सस्ता रख पाए, क्योंकि वो जो है खुद उन्होंने अपने कंपनियों को शेयर बेच के एक हिसाब से जो पब्लिक पब्लिक ऑक्शन के जगह पे प्राइवेट ऑक्शन कर दी।
तो आपने राजा की बात की, तो इस हम इस जो नया वर्डिक्ट आया है जो स्पेशल जज ने दिया है ओपी सैनी जी ने, उस निर्णय से जितने भी बड़े नाम थे इस पूरे घोटाले में जुड़े हुए, चाहे वो A. Raja हो, Reliance हो, कनिमोई हो, उनका दरअसल हुआ क्या? क्या उनको सही मायने में एकदम क्लीन चिट मिल गई कि उन्होंने कोई घोटाला किया नहीं है?
क्रिमिनल चार्ज साबित करने के लिए हमें कुछ चीज़ें ऐसे प्रूव करना है जिसपे जो कहते हैं कि रीजनेबल डाउट भी ना हो, तो उसका बार ऑफ प्रूफ जिसे कह सकते हैं, जो हमें साबित करने की जो बार है वो काफ़ी ऊंची है। तो इससे इनोसेंस साबित नहीं होता, हम क्राइम क्राइम प्रूव नहीं कर पाए, ये हम कह सकते हैं कि क्राइम सीबीआई और पब्लिक प्रोसिक्यूटर इस पे क्राइम सैनी के मुताबिक प्रूव नहीं कर पाए। इस पे दो और जजमेंट्स है। एक तो जजमेंट है जो सुप्रीम कोर्ट की थी जिससे रद्द हुआ था लाइसेंसेस, उस पर यह देखा था क्या ये सही तरीके से इसकी बंटन हुई थी क्या, जो बांटा गया है स्पेक्ट्रम सही तरीके से बांटा गया नहीं, उन्होंने कहा था सही तरीके से बांटा नहीं किया। इसके पीछे क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी सुप्रीम कोर्ट ने नहीं देखा, उन्होंने कहा जायज़ ग्राउंड है इसको रद्द करने की क्योंकि बिल्कुल गलत तरीके से इसकी बंटन की गई है।
पर इसके साथ साथ ये उन्होंने कहा कि इससे हम ये कोई वर्डिक्ट पे नहीं पहुँच रहे क्रिमिनल केस पे, कि उन्होंने क्रिमिनल केस को सीबीआई कोर्ट के लिए, स्पेशल कोर्ट के लिए छोड़ दिया था। तो मैं ये कहूँगा कि साफ है कि सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के तहत गलत तरीके से स्पेक्ट्रम दिया गया है। कुछ कंपनियों को उसमें फ़ायदा हुआ है सीधी तौर पे, क्योंकि सस्ते दाम पे उन्होंने स्पेक्ट्रम खरीदा। 2001 के दाम पे 2008 पे स्पेक्ट्रम खरीदा, जबकि 2001 पे हमारे सिर्फ 4 मिलियन सब्सक्राइबर्स थे और 2008 में हमारे पास 350 मिलियन सब्सक्राइबर्स थे। तो ये जो बहुत बड़ा मार्केट बना था उस वक्त, एक दाम नहीं हो सकता। तो सस्ते दाम पे जिनको स्पेक्ट्रम मिला उन कंपनियों को फ़ायदा हुआ था। जो चार्ज और प्रूव नहीं हो पाया कि जो 200 करोड़ रुपया कुसेगांव फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स की कंपनी के नाम पे कंपनी थी, जो शाहिद बलवा की कंपनी थी, जो जिन्होंने स्वान टेलीकॉम किया था, तो वो स्वान टेलीकॉम की जो ओनर है उसके ज़रिए 200 करोड़ रुपया एक कंपनी के बाद एक कंपनी के बाद एक कंपनी करके कलिंगा टीवी के पास पहुँचा था, जो कि डीएमके के है, जिस पार्टी में कनिमोड़ी है और जिस पे राजा भी थे मिनिस्टर के रूप में। तो ये चीज़ें साबित नहीं हो पाए सैनी के मुताबिक, तो ये अलग बात है। पर मैं नहीं समझता इस पर कोई सफाई की क्लीन चिट मिली है। पर मैं ये ज़रूर कहूँगा सैनी साहब की जो ये वर्डिक्ट है, इस पर वो ऐसे चीज़ें कह रहे हैं जिससे लग सकता है कि सब दोषी थे, सिर्फ राजा दोषी नहीं थे, सब उनके जूनियर ऑफिसर्स दोषी थे। तो इस पर लगता है कि राजा एक ना क्या कहते हैं, नाबालिग शिशु थे जहाँ बैठे हुए थे, उनको कुछ समझ नहीं था, और जो इनकी जो जूनियर ऑफिसर्स कुछ कर रहे थे, और एक बात इस पर कोई प्रोसेस ही नहीं था, और कुछ लोगों का फ़ायदा हुआ उससे उन्होंने की उन्होंने इसको कोई क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी नहीं समझते। सबसे बड़ी बात तो यह है कि स्वान टेलीकॉम को सौ एक हज़ार करोड़ रुपया अंबानी ने दिया था उसको वह नेटवर्थ को साबित करने के लिए, और उसके बारे में भी उनका कहना है कि इस पर तो कुछ नहीं है, ऐसी है। हज़ार करोड़ किसी ने दिया हो किसी और कंपनी को जिसमें कोई और कुछ नहीं है, उन्होंने कहा कि इस पर यह साबित नहीं होता है कि ये Reliance की कंपनी है, तो बेनाम Reliance की कंपनी को है। और उनसे और भी बड़ी बात उन्होंने कहा कि Reliance को तो वैसे भी एक लाइसेंस मिल रहा, तो Reliance की क्या इस पे इंटरेस्ट होगा कि और एक स्पेक्ट्रम के लाइसेंस ले जाए। स्पेक्ट्रम एक स्केर्स रिसोर्स है, उसको बेचने के लिए भी कोई स्पेक्ट्रम की इन्वेस्ट करना चाहता है, ये भी तो हो सकता है। तो इस पर ना समझने की क्या बात है, Reliance की क्या इंटरेस्ट है। स्पेक्ट्रम लेके ये तो बाद में इस्तेमाल करेंगे, ये तो उसको बेचेंगे मार्केट पर। उन्होंने किया, स्पेक्ट्रम बेचा गया इस केस पे।
एक एक चीज़ ये है कि इस जो ओपी सैनी जी ने जो जजमेंट दी है उसमें जो पूरा घटनाक्रम रहा है उसको एक चेन की तरह नहीं देखा गया है। उन्होंने बहुत खंडों में उसको देखा है। उन्होंने ये नहीं देखा कि आ, किस तरह से जो आवेदन देने की तारीख थी उसको कम कर दिया गया और उस लास्ट डेट पे एक पर्टिकुलर कंपनी ने एक अपना आवेदन दिया है जिसके रिलेशंस हैं A. Raja के साथ, या फिर क्योंकि इस पूरे आवंटन में first come first serve basis को अपनाया जा रहा था तो चार काउंटर्स किस तरीके से थे और आप कैसे उसमें first come first serve basis कर सकते हैं, तो आपको लगता है कि एक चेन की तरह नहीं देखा है?
इसको इस तरह से देखें कि सुप्रीम कोर्ट जिस तरह से देखा है, सैनी साहब ने उस तरह से नहीं देखा है। जिस तरह से सीएजी ने देखा है, सैनी साहब उस तरह से नहीं देखा। दिल्ली हाई कोर्ट में भी इस पे जजमेंट है, जिन्होंने इनमें उस जो प्रेस रिलीज को खारिज किया था, पर उसको क्योंकि केस विड्रॉ कर लिया था कंपनी ने डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम के प्रेशर से लगता है, तो वो जजमेंट लागू नहीं हुआ था, पर उन्होंने खारिज किया था उस प्रेस रिलीज को जिसकी आप बात कर रहे हैं, जिससे वो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व को उन्होंने मॉडिफाई किया था। इसमें सही बात तो यह है कि बिल्कुल आपकी बात सही है कि इसमें जो एक चेन को देखना चाहिए था, चेन ऑफ इवेंट्स को कैसे देखें और अलग-अलग चीज़ की अलग-अलग एक्सप्लेनेशन देखें, तो सैनी साहब की रवैया रही है कि वो अलग-अलग इवेंट्स का अलग-अलग एक्सप्लेनेशन देखा है उन्होंने, पूरे चीज़ को इकट्ठा उस तरह से नहीं देखा। और जिसको कहते हैं कॉरपोरेट वेल को उठाना, ये पर्दे को उठाना, कौन सी कंपनी है, उसको भी उन्होंने जाने से इनकार कर दिया। तो मैं समझता हूँ कि एक, एक ऐसा जजमेंट है जिसके ख़िलाफ़ ज़रूर अपील फाइल करनी चाहिए हाई कोर्ट में इसके ख़िलाफ़, क्योंकि ये सेशंस कोर्ट लेवल का है, तो हाई कोर्ट में इस पर ज़रूर इसकी अपील फाइल करनी चाहिए। अब मेरा विश्वास ये है कि सुप्रीम कोर्ट को पहले की वर्डिक्ट देखते हुए, दिल्ली हाई कोर्ट की इस केस का एक पार्शियल वर्डिक्ट देखते हुए, मेरे ख्याल से कोर्ट इसके बारे में एक अलग अलग रवैया ले सकती है। पर ज़रूर ये है कि सैनी साहब ने इस केस को कमज़ोर तो किया है इन सब चीज़ों को कह के, क्योंकि एक जजमेंट तो आ गया है जिसमें कहा जा सकता है घोटाला हुआ ही नहीं है, जो अभी बहुत सारे लोग कह रहे हैं, सिब्बल साहब भी कह रहे हैं, उनका पहले से ही रवैया रहा कि कोई घोटाला है ही नहीं। तो ये एक अलग तरीके से आ सकता है, पर सुप्रीम कोर्ट का राय घोटाला हुआ है और ये गलत तरीके से हुआ है, ये तो अभी भी स्टैंड करती है। इस जजमेंट उसको खंडित नहीं करता है, सिर्फ ये कहता है क्रिमिनल चार्जेस प्रूव नहीं हुआ है।
हमारे साथ बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। टू जी एक ऐसा मुद्दा था जिसको, जिस पे चढ़कर बीजेपी दरअसल अपनी सरकार बना पाई। आज वो घोटाला है नहीं है, आज उनकी सरकार इस मामले में बिल्कुल चुप है। देखते हैं इस घोटाले और इस पूरे वर्डिक्ट के बारे में आगे क्या होता है। हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इस मुद्दे पर और, और बहुत सारे मुद्दों पर जानकारी के लिए न्यूज़ क्लिक से जुड़े रहें।